ना सदा सिन्नो सदा सित्त दा नीम ना सित्र जो नो व्यो मा परोयत किमा वरेवह कुह कस्य शरमनम भा किमा सित गहनम गवेरं तृष्की से पहले सत नहीं था असत भी नहीं अंतरिक्ष भी नहीं आकाश भी नहीं था चिपा था क्या कहां किसने धका था उस पल को अगम अतल जल भी कहां था क्हिजा का था चा पॉा द श्याने नहीं था तुता सक्षक्ण चितार कि अगम अनाय कर दोक्त किर Allah श्यास था भी eso उप सुआ कि तूब ए to स्विष्टी का कौन है करता, करता है वाह करता, उन्चे आकाश में रहता, सदा अध्यक्ष बना रहता वही सच मुझ में जानता, या नहीं भी जानता, है किसी को नहीं पता, नहीं पता, नहीं है पता नहीं है पता पता उन्नीसमी सदी की शुरुआत में ही बंगाल में हिंदु धर में पश्चिम से प्रभावित होकर सुधार करने की कोशिश की गई राजा राम मोहनराय ने ब्रहमो समाज की स्थापना की जो धार्मिक अनुष्ठान और पूजा पाखंड के खिलाफ था लेकिन ब्रहमो समाज में बहुत ज़्याद सिदस्य नहीं थे ये अंग्रेजी दां बंगाली मध्यम वर्ग तक ही सीमित था इसी सदी के अंत में एक और मजभी सुधार आंदोलन चला स्वामी द्यानंद सरस्वती का आर्या समाज जिसका नारा था केवल वेदों को अपनाओ इसे मानने वालों में ज्यादातर लोग यूपी और पंजाब के मध्यम वर्ग और व्यापारी तबके से थे स्वामी द्यानंद के दौर में ही रामक्रिशन परमहंस भी हुए जो सिर्का परस्ती के सक्त खिलाफ थे वो मानते थे कि सब रास्ते हकीकत की एक ही मन्जिल तक जाते है उनके प्रमुक्ष शिश्य थे स्वामी विवेकानंद हलाकि वो माजी से जुड़े थे और हिंदुस्तान के विर्षे पर उन्हें गर्व था विवेकानंद रोशन ख्याल थे उनकी शख्सियत हिंदुस्तान की माजी और हाल की दर्मयानी कड़ी थी तू जननी है जन्म भूमी तेरा जस्म है गाते ने उच्छावन हो जाता तू जननी है जन्म भूमी तेरा जस्म गाता लेती मता कभी न कुछ भी पर देखती ही जाती करतब जो को राम बनाती मुख से गीता गाती हाज भी रखती है दिन प्रिती की कहती में धी मता मता तेरा जस्म है गाता मता तेरा जस्म है गाता बेटा जाके घर में पूछ किया कि इस भूखे नंगे करे फकीर के लिए कोई चादर मिल जाए तो अच्छा बाबा यह लो बाबा धन्य हो बेटा तुम्हारा हर्दे बहुत महान है भगवान तुम्हारी रक्षा करे बाबा आपने कर भी भगवान को देखा है ऐसे हमारे भागे कहां बेटा उन्हें के धर्शन के लिए तो दर-दर भटकते हैं पर हाँ तुम्हारे आखों में मझे इश्वर की जलक दिखती है तो मैं आवज शेग इन उनके धर्शन होंगे माता मिका ति मिर का घेरा थैला दे जियाना पाप काट दे भुन्य बाट दे सब में भर दे ज्वाला अम्रित पुत्र बने वो मता मता अम्रित पुत्र बने वो जो ले सेवा का भ्रत मता मता तेरा जस्मेदाता मता तेरा जस्मेदाता ज्यान दो अभी ज्यान दो तुम प्रीति पावन दो तुमी शुगता तुमी शुचिता सक्य आशे दो रभु तुम सक्य आशे दो ज्यान दो तुम शक्ति दो तुम सहन शीला वरिति दो तुम भी रख्ति तुमी रख्ति चर्ण आशे दो रभु तुम चरण आशय दो रभु तुम चरण आशय दो अरे नरें, बहुत चुप-चुप परिशान लगते हूँ, क्या बात है? कुछ नहीं, हाँ, मगर यह सच है कि कई दिनों से एक अचीब सी परिशानी ने मुझे गेरा हुआ है मैं कुछ समय से ब्रह्म समाज में आ रहा हूँ प्रह्म समाज जिन बातों पर सोर देता है, मुझे उन पर भी आस्ता है मैं मूर्ति पूजा और चाति प्रता के लिए मेरे मन में कोई आधर नहीं स्त्री शिक्षा और नारी स्वतंतरता पर मुझे विश्वास है मैं आपके लेखों खराब के भाशनों से काफी प्रेरित हुआ हूँ अगर फिर भी कोई कोई ऐसी चीज है जो गया है वो किस चीज का तुम्हें खो जाए किशे बाबो मैं इश्वर का अनुभव नहीं कर पा रहा हूँ मैंने प्रार्थना की, मैंने अध्यहन किया, मैंने ध्यान लगाया लिकिन जिस तरह बच्पन में इश्वर को अनुभव किया करता था उस तरह नहीं कर पा रहा हूँ इसके लिए तुम्हें महेशित देविन ना ठाखुर से मिलना चाहिए आपने क्या कभी इश्वर को देखा है आपने क्या क्या हूँ So familiarly do I perceive her manner and her look and presence and so deeply do I feel her goodness that, not seldom in my walks, a momentary trance comes over me and to myself I seem to muse on one by sorrow laid asleep William Wordsworth had a very special relationship with nature the distinction between him and nature seemed to disappear it was as if he were in a trance when he dealt with the beauties of nature a most unusual state of bliss felt only by those who feel the oneness of the universe Sir, is it possible that anyone can feel that way? Well I've only seen one person in such a state of bliss a total trance, Samadhi I think you call it and his name is Ramakrishna Pramahamsa and he lives in Dakshineshwar Is it possible that there on the Earth The way that he does like to... कोई पानी कहता है कोई वाटर कहता है तो कोई एक्वा कहता है। उसी तरह से एक ही सच्चिदानंद को कोई हरी कहता है, कोई अल्लाह कहता है, कोई गाड कहता है, कोई ब्रह्म कहता है। प्रभू मैं अपने मित नरेन को आपसे मिलाने लाया हूँ। यह बहुत अच्छा गाती भी है अरे क्या हमें भी एक गान सुनाओगे घर चलो मन घर चलो मन आज ही अपने घर चलो मन घर चलो मन आज ही अपने छोड़ करके मनोहरी काच के सकने घर चलो मन घर चलो मन आज ही अपने ये जग बिलकुल पराया पराई चादर ये जग बिलकुल पराया पराई चादर शान जुठी मान जुठा खेल है पलभर ठके हो तुम लगे हो ताप से तकने घर चलो मन घर चलो मन आज ही अपने जी नहीं लगता घर की याद तड़ पाती है वह पर मा के लिए बहुत अकुलाती जी नहीं लगता घर की याद तड़ पाती है वह पर मा के लिए बहुत अकुलाती द्वार का वो दीप जलता लगा है दिखने घर चलो मन घर चलो मन आज ही अपने छोड़ करके मनो हारी काच के सपने घर चलो मन घर चलो मन क्या तुम्रे सोने से पहले एक प्रकाश पुझ दिखाई देता है हाँ क्या हर किसी को दिखाई नहीं देता तुने आने में बहुत तेर की कितना निर्दई है तुमसे इतनी लंबी प्रतीक्षा करवाई संसारी लोगों की ओची बातें सुनते सुनते मेरे तो कान पक गए थे कबसे तरस रहा था कि मुझे कोई तो ऐसा मिले जिससे मैं अपनी मन की बात कह सकूँ जिसके सामने मैं अपने मन का भोज हलका कर सकूँ प्रभू मुझे मालूम है आप प्राचीन रिशी नर हो धारायन के अवतार मनुष्य के दुख हरने के लिए तो आपने इस धर्ती पर जनम लिया है मुझे वचन दे तु दुबारा दर्शन देगा चल्दी ही सुने क्या क्या आपने भगवान को देखा है हाँ मैंने इश्वर को देखा है जैसे मैं तुमें देख रहा हूं साक्षाद नरेल नरेल कौन महेंद्र महेंद्र आँ और कैसे हो यहाँ अकेले अंधरे में क्या कर रहे हो सोच रहा हूं सामी रामक्रिष्ण परमहंग्स के बारे में हाँ असाधान बेकते हैं है मित्रत तुम तो कई बार उनसे मिल चुके हो अब तुम ही बताओ तुम क्या सोचते हो उनके संबंद में मेरी तो कुछ समझ में नहीं आता उन्होंने तो मुझे पूरी तरह ब्रहमित कर दिया मालूम नहीं वो संत हैं या संमोहक जब मैं पहली बार उनसे मिला तो मुझे लगा कि वो पागल है मगर नजाने ऐसा क्या है जो बार बार मुझे उनसे मिलने के लिए उनके दर्शन पाने के लिए बिवश करता है महिंद्र तुम तो जानते हो कि मैंने तर्क बुद्धी पाई है मैं तब तक किसी चीज को नहीं मानता जब तक कि उसका तर्क ना समझ लूँ उसकी जांच पड़ताल न कर लो लेकिन लेकिन उस निरक्षर रामकृष्ण ने तो मेरे समूझे विश्वास को हेला कर रख दिया मुझे लगता है कि वो मेरे बारे में मुझसे जादा जानता है वो हमेशा तुम्हारे बारे में सोचते हैं वो चाहते हैं कि तुम उनसे मिलो मुझे मालूम है मैं जब भी उनसे मिलने जाता हूँ तो वो मुझे बार-बार आने के लिए विनती करते है अपार स्ने के साथ मेरा स्वागत करते है अगर मैं कुछ कहना भी चाहूँ तो अपने स्ने से मुझे चुप करा देते हैं मेरी तो कुछ समझ में नहीं आता दूसरे दिन जब मैं उनसे मिलने गया तो उन्होंने मुझे सिर्फ छुआ स्ने भरा स्पर्श था वो अनुखा अनुभफ हुआ मुझे मेरी आखे खुले हुए थी मुझे लगा जैसे कीरतन कक्ष की दिवारे ही नहीं बलकि सारी चीज़ें धीरे धीरे अपनी पहचान खो रही हैं सारा प्रम्मांद जिसमें मैं भी हूँ दोड़ा चला जा रहा है मानो एक बड़े से शुन्य में कुछने के लिए मैं चलना पड़ा और वो हस पड़े कहने लगे की ठीक है अभी सिर्फ इतना ही तुम जाओ समय आने पर सब होगा तुम उनका विरोध क्यों करते हो नरेन वो सबसे कहते हैं तुम ध्याम सिथ्थ हो सिर्फ तुम ही उनके ऐसे सिष्ष हो जिसे वो अपनी अध्यात्मिक संपत्ति का उत्तर आधिकरी बनाना चाहते हैं वो तुमसे मिलना चाहते है नरेन वो तुमसे मिलना चाहते है मैं उनके पास जाओंगा मैं सदा सिष्थ की खोज में बटकता आ रहा हूँ मुझे कुछ प्रश्णों के उत्तर चाहिए अब मुझे लगता है कि दक्षनेश्वर के उस व्यक्ति के पास ही कुझी है मुझे मालूम था तुँ आ जाएगा देवी मा ने मुझे कहा था आओ नरेल देवी मा ने आपसे कहा कि मैं आ जाओंगा लेकिन आपने कैसे जाना कि कहने वाली वही थी क्या यह आपका भ्रह्म नहीं हो सकता मैं पहले भी आपसे कह चुका हूँ कि यह आपकी कल्पनाएं हैं सिर्फ कल्पनाएं जो तरह तरह की जादूई आकरितियां कर रही हैं ओ नरेल तु इस तरह से क्यो मेरा विरोध करता है मुझे मालूम है तु एक दिन अवश्य उस जोती का दर्शन करेगा और तेरे जीवन को एक नया आर्थ मिलेगा पर उससे पहले तुझे मा की सत्पा को स्विकारना होगा परम ज्यान ब्रह्म आनद के सामने तुझे अपने आपको समर्पित करना होगा तो फिर आप मुझे तीन चार दिन तक लगातार समाधी में लेन क्यो नहीं होने देते अगर आप ऐसा कर सकते हैं तो मुझे उसका अनुभव क्यों नहीं करने देते तुझे शर्म आनी चाहिए तुझे और निरर्थक चीज की चाह कर रहा है मैंने तो सोचा था तुझे बड़े बट वर्क्ष की तरह से है जिसके नीचे हजारों लोग आश्रे पाएंगे अगर तु तो अपने ही मोक्ष से मतलब रखता है प्रभु प्रभु मैं दुखी पिड़े तुप मिला मनना शानत है मैं इश्वार के दर्शन करना चाहता हूँ, मैं र्याकुल हूँ, लेकि वह मुझे दर्शन नहीं देते, मैं रात रात बात समाधी में लील रहता हूँ, जिल में देशुत बुद्ध को जाती, इस सारा संसार मुझे अपरी और तुछ लगता हूँ. प्रभू, जब मैं आपके पास होता हूँ, तुम्झे शान्ती मिलती, प्रभू, प्रभू मुझे साहता दीजे, मुझे साहता कीजे प्रभू नरेन, मेरे बच्चे, तू जिस दशा से गुजर रहा है, मैंने पूरे बारा बरस तक उसका आनुमर किया बारा बरस तक एक तेज आंधी मेरे सिर में चलती रही है, धहरे रख, मुझे मालूम है, मेरा चुनाव सही है मेरे बाद तू इन लड़कों की देखरे करना, उन्हें ऐसा बनाए रखना कि उनमें आध्यात्मी का नुशासन बना रहे तेरे सामने एक बड़ा काम है, तुझे उस परम आनंद के अनुभूती होगी, जिसके लिए तू इतना व्याकुल है, लेकिन तब जब तू ये अनुभव करेगा, कि सब कुछ हीश्वर है, तू ये संसार, हर चीज, हर स्थान प्रम है, परम प्रम प्रभू, प्रभू, जल्दी चले, कुछ गरबर है, क्या बात क्या है, गुपाल, नरेंद, बहुत अजीब वहवार कर रहा है, मुझे तो डर लग रहा है, वो बहुत बीमार है, कि उसकी मृत्यू न हो जाए, उसकी दशा देखकर भय लगता है, मेरे साथ चलिए, आप स् प्रभू, यह बताओ, उसके ऐसी दशा क्यों है, मैं भी उसी कमरे में ध्यान लगा रहा था, जिसमें नरेन, एका एक वो चिल्ला उठा, उसने मुझसे का, वो अपनी शरीर को महसूस नहीं कर पा रहा है, सिर्फ उसका सिर, उसने मुझसे पूछा, मेरे शरीर कहा चला गय इस हाल में पहुचने के लिए वो कबसे मुझे परिशान करता रहा है, चिंता मत करो गोपाल, वो मरेगा नहीं, जाओ तुम आखिर नरेन निर्विकल्प समाधी के अवस्ता पाली, उसकी प्रार्थना पूरी हुई, नरेन तो आज मा ने तुझे सब कुछ दिखा दिया, यह अनुभव बिलकुल वैसा है जैसे कोई बहुत कीमती चीज तुझे छिपा कर मेरी निगरानी में, एक संदूक में ताला बन करके रख दी गई हो, चाभी मेरे पास है, और यह संदूक तभी खुलेगी जब तु इस संसा में अपना कर्तवे पूरा करतेगा, और तब तु सब कुछ जान सकेगा, जैसे आज जान पाया है, प्रभू, मुझे समाधी में बहुत आनंद मिला, कृपया मुझे उसी अवस्था में रहने दे, नहीं नरे, तुझे अभी और बहुत से काम करने है, मा के प्रताप से यान अभव कर सकेगा, तो इस संसार में एक महान काम करेगा, लोगों में आध्यात्मिक चागरती पैदा करेगा, दीन दुख्यों के दुख संताब को हरेगा, तुझे एक बहुत लंबी आत्रा पूरी करनी है मिर बच्चे, बहुत बहुत लंबी आत्रा, गुरुदेव के अद्भुत वचनों से आज मुझे अनोखा प्रकाश मिला है, उन ग्यान के वचनों से मैं समझ पाया हूं की तपस्वी और मुनी जो समाज से दूर वेदान्त के आदर्शों को अपने जीवन में उतारते हैं, उनका अभ्यास घर परिवार में रहकर भी किया जा सकता है, और उन्हें सामान्ने जीवन में भी अपनाया जा सकता है, मनुष्य जो भी वेवसाय करता हो, उसे बस यही समझना और अनुभव करना है, कि इश्वर ने अपने आप को ही इस संसार और अनेक जीवों के रूप में रकट किया है, वो सब में है, सब में समाया है, और फिर भी सब से अलग है, मनिश्य को इश्वर का ये रूप मान कर, उसे सेवा के रूप में अपनाना है, तभी वो अपने मन को शुद्ध कर सकता है, चाहे जो हो, अगर इश्वर की इच्छा हुई, तो बहुत जल्द ही मैं इस महान सत्य की घोशना सारे संसार के सामने करूँगा, मैं इसे विद्वान मूर्ख, अमीर गरीब, ब्राह्मन चंडाल, सब की समान संपत्ति बना दूँगा, उसका रूप नहीं दिखता है, कोई देख नहीं पाता है, रदय मनीशा से वो कल्पित जान गया जो, वही अमर हो जाता है, नरेन, अरे बहुत लगड़ी सीरली है, अब बस करो, अरेन, मैंने का बहुत लगड़ी हो गई है, अब बस करो, पधिना पधिना हो गई हो, आराम करो, कितना अच्छा लग रहा है, शारीरी परिश्रम से मुझे बहुत आनन्द मिलता है, महेंद्र, मेरे विचार से, गीता की तुलना में, फुटबॉल के जरिये इनसान स्वर्ग के ज्यादा करीब पहुँच सकता है, शक्ति ही जीवन है, और निर्वल तामरित्यों, हमारे बाकी शिष्र क्या कर रहे हैं? अरे सुबह से ससी द्वार द्वार भटक रहा है मुठी भर चावल के लिए, शशी तो जैसे इट्स मठ में मा की तरह है, जब तक सब को खाना ना खिला ले, उसे चैन नहीं, चलो, आज कम से कम चावल और नमक तो खाने को मिलेगा, दो दिन से खाने का प्रवन नहीं हुआ है, लेकिन किसी को कोई शिकायत नहीं, देखो हमने निर्धन रहने की और भ्रम्चर्य का पालन करने की सौगंद जो उठाई है, हम सब प्रभू के ध्यान में रमे रहते हैं, और वो हमें हर दिन जीवित रखता है, गुरु जी के आशिस के सहारे हम बढ़े जा रहे हैं नरेन, और तुम्हारी प्रणा भी तो साथ है, पढ़ना, शिच्छा, ठ्यान, पढ़ने के लिए प्रवित कर, तुमने हमें सब कुछ भुला कर, इश्वर की खोज में लगाती ह और तुमने जब से मठ की स्थापना की है, तब से लोग हमको पागल समझते हैं, चिढाते रहते हैं, तरह तरह के नाम से पुकारते हैं, लेकिन फिर भी हमें सन्यास में ही आनंद मिलता है, हम लोग प्रभु का गुन गाते हैं, और समाधी में रमे रहते हैं, लेकिन कभी मुझे लगता है कि ये मठ एक विलास की स्थान बन गया है, कभी-कभी मेरा मन बहुत व्याकुल होड़ता है, मगर नरिम, यहां लोगों से दूर, अपने ठंग से इश्वर की उपासना करते हुए, परम भराग को अपनाएं, शांती से जीवन विता रहे हो, नरिम, ल करनी चाहिए, उनसे बातचीत करनी चाहिए, उनकी सुख दुख को समझना चाहिए, इस थान अब मेरे लिए बहुत आनंद दाय खोज़ता है, मुझे फिर से दुनिया में लोटना चाहिए, नहीं, तुम हम सब को छोड़कर नहीं जा सकते, तुम्हारे बिना, तुम सब, ह हमारे सभी गुरु भाई शांती का जीवन जी रहे हैं, हर कोई अपने ढंक से ईश्वर की खोज कर रहा है, याद करो, वो कहा करते थे, कि ईश्वर को पाने के पत कई है, उसको अनुभव करने के पत कई है, हर किसी को अपनी सोची हुई रहा पर चल कर उन तक पहुँचना चीतन आचीतन में, मैं हमेशा ये जानता था, तुम्हें जरूर एक ना एक दिन ऐसा करना होगा कुरू जी हमेशा कहते थे, कुछ फक्त मेरे ऐसे हैं, कुछ फक्त मेरा उस कमल की तरह है, जिसे दस पंखुडिया है, कुछ फक्त मेरे उस कमल की तरह है, जिसमें सो पंखुडिया है, मगर नरेंद्र, मगर नरेंद्र मेरा हजार पंखुडियों वाला कमल जैसा है उनके प्यार ने मुझे पूरी तरह बदल दिया मैं उसका मूल ले चुपाऊंगा बात कुछ करना है मुझे चलना चाहिए और मैं तब तक नहीं लटूँगा जब तक इस समाज पर बम की तरह न पठड़ू मुझे लगता है कि खोने के लिए अब और समय नहीं है ज़िए आगे चलना है ब्रह्म अमर है वो आगे है वो पीछे है वो दाएं बाएं भी वो है वो नीचे उपर है वो भी अखिल विश्व वो दिशातीत वो विश्वंबर है ब्रह्म अमर है ब्रह्म अजर है विश्व का इतिहास कुछ ऐसे लोगों का इतिहास है जिने खुद पर विश्वास था विश्वास मनुष्य के भीतर छुपे देवत्व को प्रकट करता है तुम कुछ भी कर सकते हो तुम तभी असफल होते हो जब अपनी अनंत शक्ती को प्रकट करने का पूरा प्रयास नहीं करते एक व्यक्ति या कोई देश जब अपने उपर से विश्वास खो देता है तो मृत्यू आती है इसलिए पहले स्वयम पर विश्वास करो और फिर इश्वर पर मुठी भर शक्तिशाली लोग पूरे विश्व को हिला सकते है इसलिए साहसी बनो साहस सबसे बड़ा सदाचार है हमेशा पूरा सत्त्य बोलो बिना किसी बेदभाव के बिना डरे बिना घुमाए फिराए और बिना कोई समझोता की अब रात हो चली है आप लोग अपने घरों को जाएं मैं कल फिर आऊंगा यहें स्वामी जी क्या है स्वामी जी आपने कल से कुछ नहीं खाया है मैं नीज जाती का हूं स्वामी जी इसलिए पका कर नहीं लाया है आप चाहे तो खुद ही पका लें मैं लकड़ी ला देता हूं तुम बहुत दयालो आओ बहुत ही दयालो अरे तुम इसे पका कर मुझे दो ना हम दोनों बलकी बिल बाट कर खा लेंगे पर मैं तो नीज जाती कहा हूं स्वामी जी आप मेरे हाथ का पका कैसे खाएंगे तुम मेरे भाई हो तुम में मुझे भगवान नजर आता है देखो अगर तुम मुझे पका कर खिलाओगे ना तुम मुझे लगेगा कि तुमने मेरा सम्मान किया है अरे नहीं नहीं शक्तिशाली और कमजोर उच और नीच सबके पीछे वही अनंत आत्मा है जो मनुष्य की अनंत शक्ति को श्रेष्ट और महान बनाने का आश्वासन देती है इसलिए अपने भीतर छुपे हुए इश्वर की घोशना करो उसे अस्विकार मत करो जाओ पका कर लाओ स्वामी जी आपने हमारे दर्वार में पदार्णा स्विकार किया है इसके लिए हम आपके बहुत आवारी है स्वामी जी आपके बारे में बड़ी कहानिया सुनी हुए मैं सोचता हूँ उन में से कुछ अच्छी भी होंगी मारा सब की सब घड़ी मज़ेदार है अब तो आपकी प्रसिद्धी बढ़ रही है है लोग कहें कि देख्या जान्या सादू माहत्माओं में आप सबसे अलग हो बहुत अलग हो आपकी विचारधारा प्रगतिशील है वो कई किस्सो है कि आप एक शुद्र के साथ भूजन कर रहा है और क्यों दिवान जी ये बात सच है माराज महराज कि एक शुद्र के साथ भूजन करने कर नहीं पाप है महराज, मैं जाती प्रथा को घ्रनित समझता हूँ इसकी वज़े से हमारे देश के लोगों को भयानक अपमान सेहना पड़ा है इससे जो पतन हुआ है वो शर्म की बात है हमारा धर्म रसोई घर में पहुँच चुका है चूलहा और भोजन हमारे भगवान हो गए है मुझे मत चुना, मैं पवित्र हूँ, हमारा धर्म मैं क्या, हर व्यक्ति अंध विश्वासी मूर्ख होने के बदले नास्तिक होना चाहेगा स्वामी जी, आप अंध विश्वास के खिलाफ हो, हो न लेकिन मूर्थी पुजा में आप बुराई नहीं समझो, अब इन मात्रों समाधान किस तर करोगा मैं मूर्थी पुजा में विश्वास कोने करूँ दूसरा लोगां की तरह लकडी, मिट्टी, धातूरी पुजा मैं कोने कर सकूँ इस बारे में आप क्या कहोगे यह किसका चित्र है भाराज का दिवान जी, कृपया इस चित्र को उतारिए लिवान जी, इस पर थूकिये मैं कह रहा हूँ, थूकिये थूकिये इस चित्र पर स्वामे जी, यह आप मने कहीं करवारा वास्ता कह रहा हूँ यह महराज रोचित्र है, मैं यह किस तर कर सकूँ लेकिन यह तो सिर्फ कागस का एक तुकडा है ना तो इसमें महराज की हड़्ियां हैं, नमास, नरक्त ना तो यह महराज की तरह बोलता है, और नहीं उनकी तरह वहवार करता है फिर भी आप इस पर थूकने से इंकार कर रहे हैं क्योंकि इस चित्र में आप अपने महराज के रूप की छाया देख रहे हैं वास्तव में आप इस पर थूकने से अपने महराज, अपने स्वामी का अपमान समझ रहे हैं देखे महराज, एक अर्थ में आप इस तस्वीर में हैं, और दूसरे अर्थ में आप नहीं हैं आपके स्वामी भक्त करमचारी इस तस्वीर को उतना ही सम्मान देते हैं, जितना वो आपके व्यक्ति को देते हैं यही बात उन भक्तों पर लागू होती है जो पत्थर या धातु की देवी देवताओं की मूर्तियों की पूजा करते हैं प्रतिमा उनके मन में उनके इष्ट को लाकर खड़ा कर देती है और इस बात में मदद करती है कि वो अपने प्रभु में मन रमा सके आस्तम में वो पत्थर या धातू की मुर्ति की पुजा नहीं करते महाराज सभी लोग एक ही इष्वर की पुजा करते हैं उस इष्वर की जो परम आत्मा शुद्ध ज्ञान की चरम सीमा और इष्वर भी लोगों को उनके ज्ञान और उनकी समझ के अनुसार दर्शन दिया करते हैं स्वामे जी आपने मेरी आखें खोल दी दीवान जी तस्वीर को उसकी जगह पर टांग दी वेदांत की जन्मभूमी हमारे इस देश में वर्षों तक लोगों को वश में करके रखा गया हमारे सामन्त वादी पूरवजों ने देश की साधारन जनता को पैरो तले इतना रौंदा कि वो बेबस हो गए और इस अत्याचार के कारण यहां के गरीब लोग लगभग भूली गए कि वो भी मनुष्य हैं उन्हें महज लखड़ी चीरने वाला या पानी ढोने वाला बना कर छोड़ दिया गया एक गरीब एक नीच एक पापी का भारत में कोई मित्र नहीं उन्हें किसी का साहरा नहीं चाहे वो जितनी भी कोशिश करें उठ नहीं सकते वो दिन प्रति दिन नीचे गिरते जा रहे हैं चालाक शिक्षित वर्ग ने उनकी मेहनत के फल का एक बड़ा हिस्सा हडप लिया है हर देश में ये घतना घटी है पर अब जमाना बदल गया है निम्न वर्ग धीरे धीरे इस बात को समझने लगे हैं और इसके विरुद्ध एक संयुक्त मोर्चा बना रहे हैं योरोप और अमेरिका की जनता सबसे पहले उठी है और उन्होंने लगाई का शुब आरंभ कर दिया है भारत में भी इस जागरती के चिन दिखाई देने लगे हैं आज कल हो रही निम्न वर्ग की कई हरताले इसकी गवा हैं उच्च वर्ग अब निम्न वर्ग को अधिक दिनों तक नहीं दवा सकता चाहे वो जितनी भी कोशिश कर ले उच्च वर्ग का कल्यार अब इसी में है कि वो निम्न वर्ग के वाजिब अधिकारों को हासिल करने में उनकी मदद करे आज का हिंदु धर्म न तो ग्यान का पत है ना तर्क का वो तो मुझे छूना नहीं मत छुवाद बन गया है जिससे उसकी खुबिया ही खत्म हो रही है कभी कभी मत छुवाद के बंधन को तोड़ने का मैं तीवर आग्रह अनुभव करता हूँ लगता है तुरंत जाकर चिलाओं सब जन आएं जो निर्धन दुखी अभागे और दलित हैं फिर उन सब को एक साथ इकठा करूं जब तक वो नहीं उठते मा भी नहीं जागेगी स्वामी जी आप कहां से आये हैं एक बहुत लंबा सफर तै करके क्या आप थोड़े दिनों यहां रुकेंगे मेरा यहां से जाना आवश्यक है बहुत से काम पड़े हैं जो करने हैं मैं आपके साथ चल सकता हूँ अहां मगर कौन हो तुम जी मैं यहां का स्टेशन मास्टर हूँ मुझे शौरचंदर गुपतो कहते हैं एक भटकते हुए सन्यासी के साथ चलने का मतलब जानते हो जी आप अगर मुझे अपने साथ चलने के आज्या दे तो मैं सारा सलसार छोड़ सकता हूँ मेरी मंजिल निश्चित नहीं है बेटे मैंने पूरे देश की लंबाई चोड़ाई ना पी है लेकिन अभी भी मेरी खोज बाके है मेरे गुरु जी कहा करते थे कि अपनी मात्र भूमी को नब जीवन देने के लिए अपने जीवन को नच्छावर कर दो मैंने बहुत दुख देखा है मेरे बच्चे इतना दुख कि मेरा हृदय भर गया है कुरु जी ने कहा था कि धर्म भूखे पेट के लिए नहीं है इसे आज मैंने देखा है अगर तुम किसी ऐसे सन्यासी का साथ चाहते हो जो पर्वतों के एकांत में ध्यान लगा कर संतुष्टी पाता है तो मैं तुम्हारे मतलब का आदमी नहीं है जब आप सो रहे थे मैं देख रहा था मैंने आपके प्रवचन सुने है सिर्फ आप ये कैसे हैं जिनके पीछे मैं चलना चाहता हूँ देखो ये काम सरल नहीं है जीप आप अगर साथ देंगे तो सब कुछ सरल हो जाएगा स्वामी जी स्वामी मेरी एक प्रार्थना है इसे आप एक ऐसे व्यक्ति का प्रेम भी कह सकते हैं जो आपको सबसे अधिक चाहता है कही आप स्विकार करेंगे कहें तो सही महराज आप मुझे बेटा बुलाईए जैसे आप हमेशा बोलते हैं बहले ही मैं खेतडी का महराज क्यों नहूं आप मेरे स्वामी है आपके लिए हमेशा मैं आपके पुत्र जैसे रहूंगा अच्छा बेटे कहो आज से आप स्वामी विवेक अनंद के नाम से पुकारे जाएंगे क्योंकि आप आनंद और ग्यान के वाहक हैं स्वामी यही नाम आपके अनुकूल है कही आप स्विकार करते हैं किया भाई किया मुझे मालूम था आप स्विकार करेंगे आप अपने इसनही जनों की प्राथना कभी इंकार नहीं करते एक बात और है मैंने सुना है अमरीका में शिकागो नामक एक शहर है वहाँ विश्व के प्रमुक धार्मिक निताओं का एक बहुत बहुत सम्मेलन हो रहा है यह धर्म की एक बहुत बड़ी महासभा होगी स्वामी आप अक्सर कहा करते हैं कि आज इस बात की जरूरत है कि दुनिया भारत को अध्यात्मा की भूमी के रूप में आप ही हैं जो दुनिया को समझा सकते हैं कि सच्चा धर्म क्या है और हमारी प्राचीन धर्ती को क्या प्रदान करना है आपने मुझे बड़ी अच्छी तरह से समझाया अब आप सारे विश्व को समझाये मामी यह बहुत बढ़ी अफसर है सारी दुनिया को अपने विचारों का उभार दें इंकार न करें स्овामी लेकिन मुझे नहीं पता कि मैं इस कारिक के योग्य हूं भी या आप योग्यी नहीं है स्वामी विवेकानं नहीं है आप सिर्फ आप ही ये काम कर सकते हैं मैं यह अच्छे से जानता हूँ और शीग्र ही सारा संसार जान जाएगा अच्छा अगर आपकी आग्या हो तो आज मैंने आपके मननरंजन के लिए कुछ प्रबंद किया है मुझे एक शमा करना बेटे मैं दूसरे कमरे में रहना चाहूँगा एक सन्यासी के लिए इस तरह के मननरंजन की आज्या नहीं हमारे प्रभू अगुन चितना धरो हमारे प्रभू अगुन चितना धरो समदरती है नाम तुमारो सोई पार करो हमारे प्रभू अगुन चितना धरो हमारे प्रभू अगुन चितना धरो एक नदिया एक नार कहावत मैं हो नीर भरो जब मिल गए तब एक बरनवर गंगा नाम परो हमारे सब अगुन चितना धरो हमारे प्रभू अगुन चितना धरो तनमाया जो ब्रह कहावत तनमाया जो ब्रह कहावत सूर सो मिले बिगरो कैने को मिरे धार की दे कैप्रण जात तरो हमारे प्रभू अगुन चितना धरो यह मां मैंने अपराथ किया है मैं यहाँ से जाने के लिए उठखड़ा हुआ था मैंने आपका अप्मान किया लेकिन आपके गीतने मेरी चेतना को जगा दिया भग्वान के सामने पवित्र अपवित्र मनुष्य जैसी कोई बात नहीं होती किसे की नंदा नहीं करता जेक शमा करें स्वामी ऐसा लगता है मानो धर्ती यहां आकर खत्म हो गई हो है ना स्वामी जी अब तो आपकी आत्रा समाप्त हो गई ना उसे उस शिला तक जाना चाहिए परंतु स्वामी जी मचुवारे बिना पैसे दिये हुए नाव नहीं देंगे और हमारे पास तो फूटी कौडी भी नहीं है स्वामी जी यह आप क्या कर रहे हैं स्वामी जी स्वामी जी कर रहे हैं स्वामी जी कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मेरा देश मेरा देश मेरा देश मेने पूरे भारत की यात्रा की किन्तु आह मेरे भाईयों मुझे बहुत ही दुकद अनुभव हुआ लोगों की गरीबी को देख मैं अपने आसुओं को रोक न सका और अब मेरा ये दृड़ विश्वास है कि गरीबी और कश्ट को दूर किये बिना भारत के लोगों के लिए धर्म का प्रचार कोई माइने नहीं रखता है मैं भारत के दीन दुखियों के लिए वहां से समाधान लाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं पश्टिम के सामने ये कहूंगा कि अगर भारत बीमार ये तंदुरुस्त है तो उसका संबंद पूरी दुनिया से है अगर भारत दूपता है तो पूरी दुनिया दूपती है बदले में बाहरी दुनिया को भारत के आत्मा और ईश्वर संबंधी ग्यान उसकी आध्यात्मक विरासत त्याग और सन्यास द्वारा सच्चे मोक्ष के आदर्श की आवश्चक्ता है मैं अमेरिका को भारत का प्राचीन ग्यान दूँगा और अपनी मात्र भूमी के लिए वहां से विज्ञान और टेक्निलोजी का ग्यान वापिस लाऊंगा अगर मैं इस कार में सफल होता हूँ तो भारत की प्रतिष्ठा पूरे संसार में ही नहीं होती बलकि हमारे देश के लोगों को एक नया विश्वास मिलता है सौमी आपके जाने के बाद हम लोगों का करतब्य क्या होगा हम लोग भगवान की सेवा कैसे करेंगे काम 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 चक्कों की जगा अपने कंधों को रखो और मनुश्यता की सेवा करो इश्वर तुम्हें सदा आशिरवाद देंगे Brothers and Sisters of America जिस तरह विबिन नदिया भिन भिन सुरोतों से निकल कर समद्र में मिल जाती है उसी तरह है प्रभू भिन भिन रुची के लोग तेड़े मेड़े अत्वा सीधे रास्तों पर चलते हुए तुझी तक पहुचते हैं एक सार्वभौमिक धर्म अवश्य होना चाहिए जो सांसारिक, सांप्रदाइक और भोगोलिक बंधनों से मुक्त हो जो अपनी अनंत भुजाओं में सारे विश्व को समेट ले और हर मनुश को उसमें जगा मिले आप लोग ऐसा धर्म सामने रखिए तमाम राष्ट आपके पीछे चल पड़ेंगे चाहे वो जो हूँ हिंदूों के ब्रम, मुसल्मानों के अल्ला बद्धों के बुद्ध, जरदुष्टीनों के अहूरा माजदा यहूदियों के जहुआ और स्वर्ग में स्थित इसाईयों के पिता वो आपको शक्ति दें ताकि आप अपने विचारों का, उच्छ विचारों का पालन कर सकें इसाईयों को हिंदू या बॉद्ध नहीं बनना है और नहीं बॉद्ध और हिंदू को इसाई ही बनना है हर धर्म को अपनी खासियत बनाए रखते हुए दूसरे धर्मों की शक्ति को अपने आप में शामिल करना है उन्नती के नियमों के तहट प्रग्दी करनी चाहिए अगर इस धर्म महासभा ने दुनिया को कोई संदेश दिया है तो वो ये है दुनिया में ये साबित हो चुका है कि साधुता, पवित्रता और दयाभाव किसी सामप्रदाय विशेश की संपत्ती नहीं है हर धर्म ने उच्च चरित्र के स्त्री और पुरुष को जन्म दिया है लेकिन अगर फिर भी कोई एक व्यत्ती ये सूचता है कि मेरा धर्म तो जीवित रहे और बाकी तमाम धर्म समत्त हो जाए तो मुझे उस पर दया आती है और मैं उससे कहता हूँ कि तमाम रुकावटों के बावजूद धर्म की ध्वजा पर हर धर्म की ध्वजा पर लिखा होगा कि मेल करो पूट रही स्वामी विवेकानन सियासत और अपने जमाने के सियासी लीडरों से दूर रहते थे लेकिन उन्होंने बार बार इस बात पर जोड दिया कि अवाम की हालत सुधारने के लिए आजादी और बराबरी बहुत जरूरी है उन्होंने कहा भारत की सारी उमीदें अवाम से जुड़ी है उचे तब के जिस्मानी और रुहानी तौर पर मुर्दा हो चुके है मुझे यकीन है कि कोई मुल्क बाकी दुनिया से अलग रहकर तरक्ती नहीं कर सकता और रोज बे रोज ये बात साफ होती जा रही है कि कोई भी मसला महज नसली, कौमी या इस तरह के तंग दाइरे में रहकर सुझाया नहीं जा सकता हिरन्यगरवात समवर्तताग्रेव भूतस्य जातप पतिरे कासी सदाधार प्रतिविंध्या मुतेमां कस्मय देवा यह विशा विदेम वहता हिरन्यगरवस्रिष्टी से पहले विद्यमान वही तो सारे भूत जात का स्वामी महान जो है अस्दित्वमान धर्ती आसमान धारण कर ऐसे किस देवता की उपास ना करें हम हविदेकर जिसके बल पर दे जो मैं है अंबर पृद्वी हरी बरी सापित सिर स्वर्ग और सूरज भी सिर ऐसे किस देवता की उपास ना करें हम हविदेकर कर्व में अपने अगनी तारण कर पैदा कर व्यापा था जल इदर उदर नीचे उपर जगा जो देवों का एक मेव प्राण बन कर ऐसे किस देवता की उपास ना करें हम हविदेकर स्रिष्टि गिर्माता स्वर्ग रचेता पूर्वज रक्षा कर सद्य दर्म पालक अतुल जल नियामक रक्षा कर पहली है दिशाए बाहू जैसी उसकी सब में सब पर ऐसे ही देवता की उपास ना करें हम हविदेकर ऐसे ही देवता की उपास ना करें हम हविदेकर